स्री सुत गुरुदेव भगवान के चड़न कमलों में चलते हैं बड़े ही प्रेम भाव से अपने मन को स्री गुरु चड़न के कमलों में लगाने हैं और अपने मन को भगवान के भक्तों में लगाना है ऐसे ही भगवान गुरुदेव अपने हमारी उप्रक्रपा बर्साइं रखे ऐसी प्रात्ना करेंगे हरी ही ओम ओम इदगुं भविही प्रजननम्मे अशुदसभीर गुं सर्वगडगुं सुस्तै आत्मसनी प्रजासनी प्रशुषनी लोकेशन भेशनी ही अगनी ही प्रयाम बहुलामे करोत्वन्नम पयोरेतों असमा शुद्धत्त ओम ध्यानु सी भगवते शाम विश्मे नवहाओं नमो नारायनाय नवहाओं ओम इसका वाद थोड़ा ठीप करो ओम ओम सी ताराम ओम ओम जो जहां भी बैठे होंगे पंकजी के तरफ से न हलुआ है देशी घी के मुहें पानी आ गया हम पंकजी है वहां के पटना उदर मेरें राइब के तरफ के सज्जनों जो जहां भी भक्त गन है हम जहां भी सत्संग बोले हैं सबसे ज्यादा अच्छा हमें सगुना मोड वाले ही लगते हैं बड़ी सांती से आप लोग सुनते हैं और हमको भी खूब सुनाने का मन करता है और हमने संकल्प लिया है कि रविंदर जाली जब तक जिन्दा रहेंगे तब तक कारिक्रम होगा और मर जाएंगे तब फिर बिटवा सब कराएगा लेकिन अभी मरने नहीं देंगे कृष्ण भगवान कहेंगे कि और बचे रहो तो आप लोग जयकारा लगाईए भगवान का जयकारा देखिए भगवान की तो जय सदयव है तो हम लोग भगवान की जय क्यों करते हैं जय तो अपना करना है न, भगवान कातन जय है न पराजय है, लेकिन हम लोग क्या बोलेंगे, बोलो राजा राम चंदर की जय, बोलो कृष्ण भगवान की जय, तो बोलो गुरुदेव भगवान की जय, क्यों बोलते हैं जय? जय तो उनका तन पराजय है न जय है तो जय इसलिए हम सब लोग बोलते हैं कि अगर किसी से कुछ लेना है तो आप उसकी बढ़ाई करके न लोगे कि उसका बुराई करके लोगे साड़ी दे तो न देवरानी उजाके बढ़ाई करना पड़ेगा कि टाइस बहुत बढ़िया है पलंग बहुत बढ़िया जहां कहीं खराब है कि साड़ी नहीं देगा तो उसी तरह भगवान की जय जब हम लोग करेंगे तो भगवान कहेंगे चल भाई यह हम मर जय कर रहा है तो इसका भी जय कर दो अब जय कब होगा जब पाप का छए हो जाएगा तो इसलिए जय कारा इसलिए जय उद्गोस कोई भी जब सुभकार्य होता है तो देखते हैं जब भगवान राम ने सेतू बंद कर लिया तो जय कारा करते हुए हनमान जी सब बानर गं सेतू पर चड़े तो आप सब लोग जहां हैं वहीं से जय कारा लगाएंगे बोल ये स्री सद्गुर्देव भगवान की जय हो राजा राम चंद्र भगवान की जय हो बांके बिहारी लाल की जय हो ओम नमह पार्वती पते हर हर मादे ओम स्वामी दिनानात्रमंस महराज की जय हो सजनों आज हम आप लोगों को बताएंगे कि सद्ग की महिमा क्या है और दान की महिमा क्या है वास्तविक दान किसे कहते हैं उसके पहले आज तमाम लोगों के मन में कुछ न कुछ प्रस्न उठते रहता है तो लास्ट में अगर किसी के मन में कुछ प्रस्ण हो सत्संग के दौरान तो आप माताओं में पुर्षों में जो भी किसी के मन में प्रस्ण उपजे तो उसे आप पूछ सकते हैं पांच मिनट में उसका हम लाष्ट में जैसे उत्तर दे देंगे तो अगर जिनके पास भी मन में प्रश्ण होगा तो ये जो बेदान्ती चैनल चला रहे हैं इनहीं के पास चिठी में लिख के लाके दे दीजिए तो आपका अपना नाम लिख के दीजिएगा तो आपको भुला लेंगे तो लास्ट में आप पूछ सकते हैं क्योंकि भगवान ने भी गीता में माना है कि परिप्रस्णेन सेवया अरजुन प्रस्ण और सेवा के द्वारा ही उस ज्यान को प्राप्त किया जा सकता है और वह ज्यान को इनकोई तत्वदर्शी महापुरुस ही देता है ये बातें जो हम आपको बताते हैं इसमें मेरा अपना कुछ भी नहीं है ये हमारे बिंधाचल के बगल में 100 बरस हमारे गुरु iliansार की उमर हो चुकी है और वहीं बिंधाचल देभी मायक नाम आप लोग सुने है न बिंधाचल देभी मायूय बगल में बगल कि ब्राश्रम है चुनारा है तो यह उन्हीं की बिद्या है और वहीं हम लोग आप लोगों कोई अथार्थ जो चीजें हैं वो हम बताते हैं तो इसलिए आप सब लोग ऐसा मस समझेगा कि हम बता रहे हैं तुलसी जास ने कहा तुलसी तुलसी सब कहे तुलसी बन की घास कृपा हुई रगवीर की बन गए तुलसी दास तो इसलिए आदमी का यहा हम दूतियो नास्ति इस संसार में बस एक कास्तित्व है वह है इस्वत वह है परमात्मा दूतिये आख कुछ है ही नहीं जैसे सुर्य भगवान एक है और अगर नीचे दस थाली आप रख दो तो दसों थाली में एक-एक सुर्य भगवान दिखने लगेंगे तो क्या दस सुर्य भगवान हो गए नहीं सुर्य तो ये कहीं है उसी तरह से हिस्वर एक है उसको किसी ने गौड कहा किसी ने खुदा कहा किसी ने वाहे गुरू कहा किसी ने भगवान कहा किसी ने राम कहा नाम भासाओं के हिसाब से बदल गया लेकिन वो है एक जैसे आप दच्छिन में जाओ तो पानी को तनी बोलते हैं इंग्लेंड में जाओ तो वाटर बोलते हैं कहीं नीर बोलते हैं कहीं चीर बोलते हैं तो क्या पानी बदल जाता है पानी से प्यास ही पुझती है उनका निवास अस्थान जैसा कल मैंने बताया भी था कि हिरदय में हैं तो आईए थोड़ा सा हम लोग किर्तन करें उस किर्तन के बाद फिर आप लोगों को जैसा मैंने सत्संग की महीमा और दान की महीमा इन दोनों पर चर्चा करेंगे आप लोग भी पीछे-पीछे ओं जै गुरु देवं जै गुरु देवं जै जै सिया राम सिया राम मैं सब जग जानी करव प्रणाम जोरी जुग पानी सब लोग करिएगा जी बिधी हो ये नात हित मोरा करहु सुबेगी दास में तोरा अगवान से कभी कुछ मांगना नहीं चाहिए जब भी मांगने का मन करे न गोस्वामी तुलसी रास की यहीं चवपाई पड़ देना चाहिए कि जेही बिधी हो ये नात हित मोरा करव सुबेगी दास में तोरा अब प्रभुक्रपा कर रहुए ही भाती देखिये भगवान की एक क्रिपा हुई है ये जो कारिक्रम हो रहा है ये साच्छात द्रिष्ण भगवान की क्रिपा है अगर क्रिपा नहीं होती तो ये कारिक्रम होता ही नहीं ये भगवान की क्रिपा प्रगती नगर वालों पर ये हाई टेक वालों पर सबुना मोड वालों पर हुई है तो भगवान से क्या मानना प्रभु अब प्रभुक्रिपा कर रहुए इभाती सब तजी भजन कर रहु दिन राती सब तजी भजन कर रहु दिन राती अब बताओ सब त्याग के अगर भजने करने लगोगे तब बाल बच्चा पढ़ेगा लिखेगा कैसे ये दुनिया चलेगी कैसे तो इसका तात पर यह नहीं कि सब त्याग के भजन कर रहुए इसका तात पर यह है कि हर काम करते हुए यह याद बना रहे भगवान में कि हमें राम राम ओम ओम जपना है तो अब अब प्रभु प्रिपा कर रहु यही बाती सब प्रभु प्रपा कर रहु यही बाती सब तजी भजन कर रहु दिन राती माई लोग एक भजन गाती है वही भजन में अब दाने जा रहा हूँ आप लोग पीछे पीछे गाना सब माई भजन गाती है तारा है सारा जमाना प्रभु हम को वितारो हमने सोना है प्रभु सबरी को तारा हमने सोना है प्रभु सबरी को तारा मेरी का करके बहाना प्रभु हम को वितारो तारा है सारा जमाना प्रभु हम को वितारो हमने सोना है प्रभु हनुमत को तारा हमने सोना है प्रभु हनुमत को तारा नामन आमन का करके बहाना प्रभु हम को वितारो तारा है सारा जमाना प्रभु हम को वितारो हम को वितारो गुरु हम को वितारो हमने सोना है प्रभु हमने सोना है हमने सोना है प्रभु हमने सोना है हमने सोना है प्रभु मीरात को तारा अमने चुना एं प्रभु मेरा को तारा इसके प्याला का करके बहाना प्रभु हम को भीतारो इस प्याला का करके बहाना प्रभु हम को भीतारो सारा है सारा जमाना प्रभु हम को भीतारो प्रभु हम को भीतारो प्रभु हम को भीतारो हमने सुना है प्रभुरावर को तारा स्रीता का करके बावाना है हो हमने सुना है प्रभु घुरुजी को तारा हमने सुना है प्रभु घुरुजी को तारा हमने सुना है प्रभु मेरे स्वामी जी को तारा ओमनाम का करके बाहाना प्रभु हमको भितारो तारा है सारा जमाना प्रभु हमको भितारो जोजे श्री सदुर्णे ओ भागवार ने कीजे हो सज्जनों सतसंग का महिमा परमपार है ये पूरी दुनिया सतसंग पर ही चल रही है पूरी दुनिया हर देश का माता पितार अपने बच्चों को कहता है की सतसंग करो सतसंग का मतलब अच्छी संगत करो अगर वह इंगलिस जानता होगा तो अपने बच्चों को कहता होगा के गुड बवाई के साथ रहना बैट बवाई के साथ मत रहना तो इस सतसंग न है और क्या है हमारे महापुर्शों ने भी यहीं कहा की संगत ऐसी करना है जिससे की आपकी रंगत बदल जाए संगत ऐसे ब्यक्ति की करिये जिससे आपकी रंगत बदल जाए आपका शुभाव बदल जाए तो यहीं सतसंग है तो इसलिए भारत देश में बड़े बुजुर्ग हमेशा अपने घर में नाती पोता को पकड़ लेते हैं कहते हैं चलता अंसु मेरे जाल में सतसंग हो रहा है परसादी मिलेगा परसादी के लोब से बच्चे आते हैं बैठते हैं तो उन्हें ये बातें समझ में नहीं आती है लेकिन फिर भी बैठते हैं लेकिन जो ब्रेन है मनुस्य का ये आटोमैटिक है ये सेव कर लेता है इसका सेंसर इतना मजबूत है कि दुनिया में अभी तक कोई सेंसर बना ही नहीं ये ब्रेन का इतना सेंसर मजबूत है सोचिये इस छोटे से कैमरे को खड़ा करने के लिए चार स्टेंड लगा हुआ है फिर भी डर बना रहता है कि ये गिर जाएगा लेकिन ये भगवान द्वारा बनाया हुआ सरीर दोड रहा है डांस कर रहा है एक बार भी गिरता है क्या ये सेंसर का ही कमाल है पैर के नीचे एक चीटी आ जाती है और ये सेंस करके पैर बता देता है ब्रेन को कि नीचे चीटी है यह सेंसर से ही आप चल रहे हैं दोड रहे हैं खा रहे हैं जीव सेंस करती है कि आपने मीठा खाया कि तीता खाया है नाक सेंस करती है कि यह आपका सुगंध है या दुरगंध है तो इसलिए आप लोग भी याद करिए अपना अपना बच्पना इसी तरह आप लोगों को बाबा पकड़ पकड़ के लाते रहे होंगे जैसे आप आएगे तो यहीं है सत्संद तब आप लोग आज सुने की नहीं अंसु मेरे जाल में भागवत खता हो रही है तो आप लोग बिना कहे चले आए भागवत गथा का बड़ा महत्व है और अपने जीवन में हर व्यक्ति क को भागवत गथा सुननी चाहिए और अगर आपको भगवान ने पैसा दिया है सामर्थ दिया है तो एक बार करवा करके और लोगों को सुनवानी भी चाहिए ये साथ दिवसिय जो संतों ने बताया इसी लिए बताया कि इसी बहाने भगवान में मन लगा रहेगा और सीखने को मिलेगा और हमारी आप की संस्कृति का ट्रांसपर होगा राम और कृष्ण को छोटे छोटे नौनिहाल बच्चे जानेगे तो ये सतसंग जरूरी है गोश्वानी तुलसी दास जी ने सतसंग की महिमा बड़ा ही सुन्दर स्री राम चरित्मानस में बर्णित किया है और गीता का अनुबाद ही है स्री राम चरित्मानस भगवान स्री कृष्ण की परम पुनीत वानी स्रीमत भगवद गीता का ट्रांसलेट है स्री राम चरित्मानस भगवान भी गीता में कई जगह अरजुन को कहा है कि अरजुन संग दोस से बचो और सतसंग करो गुर्ष्वामी तुलसी दाजी काते हैं कि एक घरी आधो घरी आधो में पुनियाद तुलसी शंगती साधु की हरे कोटी अपराद अब साधु की संगत आपको करना है अब प्रस्ण उठता है कि साधु मतलब क्या होता है डाड़ी बढ़ा लें लाल कपड़ा पहन लें माला जपने लगें तो क्या वो साधु हो गए नहीं आप सब भी साधु है कबीर साहब ने कहा मन रंगाय रंगाय जोगी कपड़ा जो अपने मन को भगवान में रंग ले वहीं साधु है वो चाहे गिरहस्त आस्रम में हो या विरक्त आस्रम में हो और ऐसे व्यक्ति का अगर आप थोड़ी सीधी संगत करेंगे तो आपको अच्छी बात ही बताएगा इसलिए आपको सफसंग जरूरी है गोश्वामी तुलसिदास जी कहते हैं कि स्वरग नरक या पवरग सुख धरियतु लाएक शंग तूलनतां ही सकल मिली जो सुखलव सतसंग सज्जनों सफसंग में बड़ा सुख है आज कई तारिक है 24 इसी हॉल में आप 30 तारिक को आईएगा अगर 10 मिनट बिना मच्छर काटे हुए आप बैठ लिजिएगा तो हम मोच डारी मुडा के आपके घर आजाएगे आप अपने घर में ही अभी जाईए दूगो अगर बत्ती मच्छर भगवान के भी अगर बत्ती निकल आया है बिना जलाए हुए आप एक घंटा नहीं बैठ पाईएगा अच्छा ये तना लोग बैठे हैं कोई लोग हाथ उठा दीजिए के हमको ये गो मच्छर काटा यहाँ अभी जब से सत्संग हो रहा है किसी को काटा जो की जाड जंकर के किनारे बैठे हुए इसलिए वो मच्छारा सोच रहा है कि हम हुँ सत्संग सुन ले और जो अभी सत्संग नहीं सुनेगा वो अगला जनमे गनेश मच्छर बनेगा और तो नहीं हरारव मच्छरे बंते नहीं सुन रही है नहीं कागल गनेश तो क्या नाम है इसलिए वो मेचारा सोच रहा है कि हम हूँ सुन लें कि अगला जनम फिर मनुष्य शरीर मिल जाए यहीं तो सबसंग की महिमा है आप उतना आनंदित एसी में घर में बैठे रहते हैं चाय नास्ता करते रहते हैं उतना आनंद नहीं मिलता है लेकिन आप सबसंग में बैठें देखें कितना आनंद मिल रहा क्योंकि यह है आत्मा का भोजन है सबसंग सबसंग का साबदिक अर्थ होता है संदी विच्चेत आप करेंगे तो सबसंग जब आप सत्य का संग करने लगेंगे तो आनंद मिलेगा तो इस संसार में सत्य क्या है इस संसार में आप कहो कि ये घर मेरा है अरे भाइया तब 20 साल पहले तो और घर कहां था आप सत्य कहां बोल रहे हैं आप कहो कि ये कुरता मेरा है तो जब ये सरीरे आपका नहीं है तब क पुर्ताब का कहां से होगा तो आप कहीं कहीं से जूत बोल रहें इस संसार में सत्य क्या है तो हमारे दादा गुरु महराज ने बारह मासी में लिखा कि सत्य वस्तु है आत्मा मिथ्या जगत प्रशार नित्या नित्य विवेकिया लीजवबात विचार इस संसार में सत्य है तो आत्मा और ये आत्मा को न सस्त्र काड़ सकता है न अगनी जला सकती है गीता में भगवान स्री कृष्ण कहते हैं अचेद्यो अयम्दायो अकलेद्यो अशोष्य एवच नित्यह शर्वगत अस्थारुण अचलोयम सनात्न हे अर्जुन यह आत्मा ही सनातन है और सत्य है आप सरीर नहीं है आप आत्मा है आपका स्वरूप आत्मा है अगर आप सरीर होते तो आत्मा के निकल जाने के बाद कितना घंटा तक आपका बेटा आपको घर में रखता है बताईए सब लोग, आप सरीर नहीं हैं, आप आत्मा हैं, आपके सरीर से कोई प्रेम नहीं करता, आपकी आत्मा से सब प्रेम करते हैं, आत्मा है, जैसे कुरकुरे लड़िका सब खा है या चिमकिया भीग दे हैं, उसी तरह ये सरीर कुरकुरे का चिमकी है, मिठाई, काजु कतली आप लोग मंगाते हैं तो कजुईयात कुल घूनल पिसले रहा है उस सबसे बढ़िया खाली चिनकिये रहे उपर वाला जो डबवा रहता है नहू है लेकिन काजुआ खा लेते हैं डबवा कैसे डस्ट बीन में डाल देते हैं तो ये आत्मा अगर निकल गया तो ये सरीर बस डस्ट बीन में ही जाएगा तो आप सरीर नहीं आप आत्मा है और जब तक ये आत्मा रहा तब तक तो सब आप से प्रेम करते रहे लेकिन जैसे ही आत्मा निकल गई है तो अगर सरीर होते तो सरीर से प्रेम करता इसलिए सत्य है आत्मा तो जब ये मन आत्मा की संगत कर लगे उसी का नाम सत्संग है आत्मा की आवास सुनने लगे सही गलत का उसे आभास होने लगे तो कहते हैं गोश्वामी तुलसीदाश जी कि जो सत्संग में सुख मिलता है धर्थी पर उतना सुख कहीं भी नहीं आप इतना सुख से अभी जी नीचे जमीन पर बैठे हुए हैं इतना सुख से आप अपने घर के डल्लब गद्दा पर नहीं बैठे हैं ये सत्संग का सुख है क्योंकि आत्मा को खुरात मिल रहा है भगवान का इसलिए हर व्यक्ति को जहां भगवान की चर्चा होती हो वहाँ एक घड़ी आधा घड़ी जितना समय मिले आपको अपना राज काज करने के बाई हम नहीं करें क्या के यहीं सत्संग सुनो सब साधू बन जाओ तो सब के बाल बच्चा के हम खिलाएंगे नहीं सब काम करो हमारे गुरू महराज कहते हैं कि सब अपना बाल गो बाल को देखते रहो खाली एगो उसमें एड़ कर लो कि सुबह साम भजनिया न छूते पावे जैसे कोई नसा करता होगा तो साम में निकल जाता होगा कि अब चले नसा करें कोई कुछ कोई कुछ मन उधर घीच लेता है तो जब आप भक्ती का नसा करने लगोगे न तो सारा नसा इसके आगे फीका पड़ जाएगा कह सभी नसे संसार के उतरिजात परभात नाम खुमारी नान का चड़ी रहे दिन रात इस संसार के सारा नसा अभी पियोगे दू घंटा बात फिर पिने को मन करेगा लेकिन अगर भगवान के नाम का सतसंग का नसा अगर आपको चड़ गया तो ये दिन रात चड़ा रहेगा ये फिर उतर ही नहीं सकता माता मीरा को चड़ा तुलसी दास को चड़ा कबीर साहग को चड़ा पुज्य गुर्देव भगवान को चड़ा जिसको ये भगवान के नाम का नसा चड़ा वो उतर नहीं सकता है इसलिए सज्जनों जो सतसंग में सुख है वो कहीं सुख नहीं है एक कहानी से आपको मैं असपस्ट करूँगा एक महात्मा थे उन्हें भगवान ने स्वप्न में दर्शन दे कहा कि एक महीने बाद तुम्हारी मिलती हो जाएगी महात्मा जी उस दिन से खूब भगवान का नाम जपने लगे खूब राम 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 बोले अब एक महिना बाद तो मर ही जाना है जितना भगवान का नाम लूट सकूँ कहें राम नाम की लूट है ये बुढवन सबसे पूछो जे पकल आम हो गया है कप टबग जाए कोई गारेंटी नहीं लेकिन बुढवों सब डाई लगा लगा के जवान बनता है तो कितना डाई लगा लो भगवान तो देखिये रहें कि तुम्हारा कितना आयू है महात्मा जी ने कहा भी एक महीना बचा है खूब भगवान का नाम जपूँगा कोई भगत जाए कुछ भी अपना दुख सुनावे तो कहें उसकी मर्जी से अच्छा हुआ जाओ देखे कि जितना हमी बगबग आएंगे उतना राम राम जपेंगे क्योंकि ये दुनिया कहियो न सुधरी है अन सुधरेगी सुधरना अपने आपको है हम अगर सुधर गए तो हम सुधरे जग सुधरा बुरा जो देखन में चला बुरा न मिलिहा कोई जो दिल ढूंढा आपना मुझ से बुरा न कोई देखिए सारी पहलवानी चालिस बरस के बाद तीस बरस के बाद आज के समय में दवाई न खईबत न बचवाद, सारी पहलवानी वे टबलेट खा के सब जिन्दा है, अतव कोई होकरा मार देंगे, तो होकरा कर देंगे, तो होई जा पलेट खरीद लेंगे, लगता है कि दुचार सव बरस का मेनू बने ले हैं इंसान, एक DSP साहब रिटायर हुए, बोले महराज जी दुई करोन रुपिया मिला है, कोई बार यहां बिजनस बताईतों तो वहें आपके असिरबाद से करते हम, हम बोले अब आप रिटायर हो गए, अब भक्ती करो, राम राम जपो, सरकार इसी लिए रिटायर किया है, यह नहीं कि कहीं दू कठा उन् दलाल मिल गया कहे चला, उन्हें का नाम है सगुना मोड में जमीन खरीदा, अब ले आया उनको दू करोन फसवा दिया, अब बेचारे हुए टेंसन में हाठ टेख हुआ मर गए, हम कहते राम राम जपो, अब दू करोन के चार करोन बनाने के फेराम पड़ गए, तो यह क्या नाम है, राम नाम की लूट है, जब यह केस फक जाए न, तो समझ लो कि पहिला नोटिफिकेशन भगवान का आ गया, जैसे कोर्ट आपको तीन बार नोटिफिकेशन करती है, उसके बाद बारंट इसू कर देती है, कुड की जबती का, चाहे सूट एंड बारंट भ का नाम है, वहां से समन, तीन बार में हाजिर नहीं होईएगा, तो घर तोड़ देगा न तो सूट वारंट कर देगा, तो भगवानों तीन गो नोटिफिकेशन देते हैं, उत्तर परदेश के मुगल सराय के गो बिरहिया थे हीरा लाल, उगाते थे के लिखी लिखी पतिया भेजेला सजनवा, सजनवा जो भगवान हम लोग के सजन है, और पहिली पतिया, पहिला नोटिफिकेशन जब आता है, तो क्या है कि पहिली पतिया में केस पकी गई ले, यह डाड़ी पकने लगेगा, केस पकने लगेगा, कितना उखाड़ोंगे दूगों तब तक दूगो पक जाएगे, तो पहिली पतिया गया गिरे, अब एलर्ट हो जाओ, अब पचास पचपन उमर हो गया, अब बहुत दुनिया देखताक लिया, अब भजन करो, तब अगर नहीं सुनेगा, तब दूसरा नोटिफिकेशन आता है, कि दूसरी पतिया में सुझे न न यन न माँ ये कितनों ये असजी होस्पीटल में जाच करा लो, इम मसीन है कुल ठगन की नहीं समझ रहे हो, उखाली तोरा रूपईया ठगे लाया, मसीन में घुसा दिये, वो मसीन में घुसा दिये, चस्मा लगा दिये, लेकिन कि बुतुरुनियर दिखाई पलते बुढ़िया, बोल बुतुरुनियर तो दिखाई देगा ने, भगवान उगीच लिये, रोसनी, कितनों प्रोटीन खालो, जतने प्रोटीन सब बने हुए हैं, ये सब ये वो कमाने का जरिया है कमपनियों का, बना बना के अपना बेच रही है, तो दूसरी पतिया में सुझे ननयनमा भगवान रोसनी खीचने लगेंगे, कि अब देख, दुनिया को मत देख, अब तु मुझको देख, अब मेरे रूप को देखी, दुनिया को क्या देखता है, ये टाइल्स नहीं लगा है, तो टाइल्स लग जाएगा, और क्या देखेगा, अब नाला नहीं बना है, दस बरस और जी लोगे तो परगती नगर में रोड बनल देख लोगे अउरका देखोगे भगवान को तो देख नहीं पाओगे नाला बढ़ियां बन जाएगा यह देखोगे भगवान को तो देख नहीं पाओगे तो इसके भगवान का ते बड़ी दुनिया देख लिया बड़ा घूम लिया अब मुझको देख तीसरी पाती में अगर नहीं मानोगे तो कहें तीसरी पतिया में लेली हैं परनमा लिखी लिखी पतिया भेजेला सजनमा तीसरी पाती में जमदूत के कहेंगे कि जाओ उनहीं देखेंगे कि बाबा साथ दिन के कथा में बैठा हुआ इसकी कथा पूरी हो जाने तो तब ले जाएंगे उनहीं देखेंगे कि बिटिया का मडवा छवाया हुआ है भी अहवा होई जाए तब ले जाने देंगे उनहीं देखेंगे कि तोर बेटवा छोट छोट है पढ़े लिखेला है उनहीं देखेंगे वो समय आएगा बस उठाके लेके चले जाएंगे एक सायर ने कहा कमबक्त मौत कितनी सुन्दर होती होगी कि जो इंसान देखता है उसे गले लगा लेता है अगर जिन्दगी से सुन्दर मौत होगी तभी तो लोग गले लगा लेते हैं जैसे नीद जागने से ज़्यादा अच्छा नीद होता होता है कितना भी आपको मतलब के काहे नहीं एक एलाखवला मुबाईल है लेकिन जब नीद आएगी ता आदमी एक दम सुच जाएगा यानि जिन्दगी से अच्छी नीद आदमी को लगती है तो कहते हैं कि इसलिए भगवान नोटिफिकेशन जारी करते हैं तो महात्मा जी जो थे और राम राम यपने लगे कोई आवे भगा दें 29 दिन जब बीता तो उन्हीं का एक चेला था बड़ा नजदी थी रोज सेवा करे रोज दूद पिलाता था अपने गाय का लाक के यादों का लड़का था और लड़कवा को जा रहा था रास्ते में साप काट लिया कहीं से आ रहा था अब लड़कवा मर गया अब ओकर बाबू दवडल दवडल महात्मा जी के पास गया बोले महराज हमर बेटवा मर गया अब महराज जी के मुहें से निकल गया जो उसकी मर जी से अच्छा हुआ वो आदत हो गया था न कोई आवे कहे गाय बिमार है तो कहें जो उसकी मर जी से अच्छा हुआ कोई कहे कि महराजी ठेंगुना में दरद है ते कहें जो उसकी मरजी से अच्छा हुआ अब 29 दिन में आदत हो गया ओकर बेटवा मरलता उहो बोल दिये जो उसकी मरजी से अच्छा हुआ अब उयादव गुस्सा गया बोलाई साधुवन के सेवा केले फायदा का रोज दूद पियाओ अपने मत खाओ बढ़िया बढ़िया खियाओ हमर बेटवा मरगया तो कहने जो उसकी मरजी से अच्छा हुआ आज इनकर गरदन काटेंगे गया ओक कत्तार रात भर टेवा एकदम सुवेरे जानता था कि बाबा इसी तरब से जाते हैं सउ चित्यादी करने पहले ही पैंकाणा खाना थोड़ी ओता था घर मर जब महात्मा जी निकले दो छाड़ी में छिपा हुआ था ले गे कत्ता अब महात्मा जी को नहीं पता था कि आज 30 मादिन है और मेरी मृत्यु है वह अपना राम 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 जबते हुए अपना स्वास लगाए हुए भगवान का नाम जबते हुए जा रहे थे उट तब तक रास्ते में कौनों पियाक लगता है वो सीसी वाला बोतल दारूप पी के वो फेक दिया था तोड़के अउए गड़ गया इतना महात्मा जी के इस पार से उस पार हो गया अब महात्मा जी बैठ गए बड़ी तेश से आवाज किये तो चिलवा सुन रहा था उझाडिम बैठलता गणासा लेके बुला कि बाबा पर दुख पड़ा है तो अपने दुख पर ही क्या बोलत से अच्छा हुआ तो बोला ही तो अपनों दुखबा पर वह बोल रहे हैं बोले गुरु महराज आज तो हमसे अफराद हो जाता आपको मैं काट देता बोले तोरे अवकात है कि तो हमको काट देगा आज जोड तो एक महिना पहले हमने सपना देखा था आज कौन दिन है जो तू क्या काट देगा ला काट अब ला काट बोले अब गुरु मराज कहा काटेंगे बोले वो काल वैठल था लेकिन देख राम नाम के प्रभाव से मेटत कटिन कुवंक भाल के मेरी मृत्यू आज लिखी हुई थी लेकिन भगवान के नाम में इतनी सकती है कि मैं उनका नाम जबते हुए आ रहा था मेरी मृत्यू भी टल गई अब जो भी जीवन जीऊंगा और थोड़ा भजन करने को मिल गया और दो चार साल दस साल भजन कर लूँगा तो इसलिए सर्जनों आप बाइक चला रहे हो गाड़ी चला रहे हो घर में सोय हो रास्ते में जा रहे हो तो भगवान का नाम ओम चाहे राम यहीं दो मंत्र है तो राम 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 जबते हुए जाओ दुर घटना लिखी होगी लेकिन गिड़ना होगा पहाड गिर जाएगा राई विपत्ती आएगी लेकिन थोड़े में ही कट जाएगी भगवान के प्रभाव से इसलिए सतसंग में बहुत प्रभाव है इसलिए हमेशा अपने से अच्छों की संगत करना चाहिए अगर आप अच्छों की संगत करते हैं तो दुनिया में जो कुछ भी जिसे मिला है गोस्वामी जी ने लिख दिया कि सोजान बसत संग प्रभाव लोकव बेधन आन उपाव वो सतसंग के प्रभाव से मिला है आज जो भी इस एरिया में सुखी और संपन लोग होंगे आप उनके पास जाईएगा अगर वो धर्मात्मा नहीं होंगे तो उनके दादा जी जरूर रहे होंगे और वो हो सकता है अपने दादा की ही कमाई पर आज धर्मा बहुत धनवान बने होंगे लेकिन जरूर धर्मात्मा होंगे तभी जा करके उनका भगवान यस किर्थी बढ़ाये हुए हैं इसलिए नहीं तो पापी व्यक्ति का तो दसा दस बरस चाल चालिस बरस और धर्म करम दस बीस पुष्ट चलता है बाप दादा काते थे दसा दस बरस हमने देखा है कि जो दुद्दू चर्चर इस कार्पियों से चलता था आज उसके पास टेम्पू भाड़ा नहीं है यही है दसा दस बरस जब भगवान नराज होते हैं तो घीच लेते हैं फिर वो टेम्पूओ पर चड़े लायक नहीं रहता है अचाल चालिस बरस खूब चाल से चलोगे खूब कंजूसी से चलोगे मक्खी चूस का मतलब आप लोग जानते हैं क्या होता है मक्खी चूस का मतलब अरे दाल में मक्खी गिर गया तो पहले उसको निकाल के चूस लेगा अतब फेकेगा मतलब दाल खोड़ा बहुत बाहर नहीं जाए कितने लोग होते हैं कंकड उंकड अगर मिल जाता है मुह में तो ऐसे नहीं थूख देते हैं पहले उसको कंकड़वा को ऐसे मिला लेते है कि कुछव एक को भात बाहर न जाए तब उकर आई से पकड़ के अतब बाहर भीगते हैं उसी को मक्खी चूस बोलते हैं तो केतनों चाल से कंजूसी से चलो गे तो धन तुम्हरा 40 बरस ठीकेगा इससे जादा नहीं 40 बरस बाद कौनों दान भीर कर्ण तोरे घर में पैदा होगा और कोठा ओठा पर जैसे आज ये धुन्दुकारी की कथा सुना रहे थे न कौनों कोठा वाली मिल जाएगी डाइन जोगी और सब रुपईया घीच लेगी तो और धरम करम से अगर आप चलिएगा तो दुचार दस पुष्ट चलेगा लोग कहगा एकर दादा जी बनाये थे देखो अभी तक चल रहा है ऐसा है न समाज में तो इसलिए एक भजन अब हो जाए उसके बाद फिर आपको दान की महिमा बताएंगे एक कोई बढ़िया भजन आप सुना दीजिए अब एक ठो हम भी बढ़िया भजन आप लोगों को सुनाएंगे अभी आठ बजा है अब ज्यादा देर नहीं चलेगा और परसादी पाकर के और आप लोग आनंद से रहिए उसी में हम आनंद हैं इसलिए हम लोग दो तीन घंटा यहां पर आके बोलते हैं हम तमाम आज कल कथा बाचक भूम रहे हैं पैसा लेते हैं पाचलाग दूलाग कब जाके बोलते हैं हम किसी से एक रुपईया नहीं लेते हैं कथा और सत्स कुम क्या चाहिए हम बहुत बना भी देंगे तो हमर बेटवा बिटियात है नहीं कि उसमें रहेगा कोनों सचुरा जाके गाजे भी हैं सो हमें न उर्कावी मरले के बाद कोनों कई गाड़ी हम मरें कोनों कहगा वहमें अपने फिलड़ी हैं सो सब तो इसलिए भजन एक आप लोग सुन लिजिए और फिर तब सत्संग सुनाते हैं फिर समापन कर देंगे और फिर आप लोग आजे लग रहा है कि इनका ग्राउंड फूल हो गया तो कुरसी सब जितना है पीछे करवा दिजिएगा अब माई लोग इधर से कल बैठ जाईएगा इधर बैठ जाईएग और वो चट वो जितना दरी है वो खाली कर दिजिएगा बोल दिये हैं हम यहां ब्यवस्थापक जो हैं विष्णू जी जाली जी उन लोगों को तो भजने को सुना कहां गए वो कहां चल गए लगए कि ज़्यादा खाली है जिका हो इस बिहार के अन्हा कहिदा के हिसाबय क आप से खाई है बिहार के अन्हों कोई पचा सकता है जल्दी तो इसलिए जल्दी बोलाओ कहां गए बिहारी जी तब तक एक कहानी दो मिनट का सुना देते हैं एक महा अपराधी था उसको जब सजा हुआ तो जज साहब जो थे उन्होंने कहा देख तुम तो है बड़ा पराधी लेकिन मैं तुम्हें तीन सर्थ दे रहा हैं अगर इन तीन सर्थ में कोई एक सर्थ तुम मान लोगे तो मैं तुमको ये बिस बर्सा होने से रोग दूँगा तो जेल के जो जज साहब थे कोट के वो उसका नसा छोड़वाना चाहते थे इसलिए उन्होंने ऐसा बोला था बहुत पियाक था हुई तो उसके सामने उन्होंने तीन सर्थ रखा पहिला सर्थ रखा कि या तो तुम दारू पी लो तो तुम्हें जेल से हम मुप्ट कर देंगे या तो तुम गलत काम बेश्या बिप्ति कर लो तो तुम्हें मैं जेल से मुप्ट कर दोंगा और या तो चोरी कर लो तो उसने देखा कि भाई अब मैं सारे अपराध कर्म छोड़ चुका हूँ अगर चोरी करूँगा तो फिर दुनिया ये कहेगी कि चोर है अगर मैं गलत काम करूँगा तो फिर दुनिया कहेगी कि ये छिनार है तो काहे नहीं दारूप पी लेते हैं एक गिलास कत बात है सुबेरे उतर जाएगा और इधर हमको सजा होने से भी बच जाऊँगा तो कहा कि जज साहब हमरा है वह एक गिलास एक पववा जितना पीने वाले होते हैं न हूँ कहेंगे बस बाबा आज भर खाली बस काल से एक दम छोड़ दे और जब काल आएगा तो कहेंगे काल कहां आज आ गया फिर अब काल से छोड़ देंगे सोचिये कि जिस से पूछो कता हम नसा नहीं करते हैं तो इस दुहजार करोण के पुरे भारत में दारू गाजा चरस कहां से भिक रहा है ये रील बना के जय स्री राम लिख देना से राम राजा जैतो बिचार करिए कि जिस देश में दस बज़े के बाद आप अपनी बिटिया को कोई किराना दुकान से सामान लेने के लिए नहीं भेज सकते हैं मतलब नारियां असुरचित हों दस बज़े के बाद जिस देश में दो हजार करोण का दारू और दो हजार करोण का ड्रक्स प्रतिन भिक रहा हो उस देश में क्या सिर्प जय स्री राम लिख देने से राम राज या जाएगा राम के सिधान्त पर चलने पर राम राज या आएगा जब हम राम और कृष्ण के सिधान्त पर चलने लगेंगे तब यह देश जाकर के अपने आप सनातन राष्ट और हिंदू राष्ट हो जाएगा और राम राज यहां आ जाएगा राम का सिधान्त क्या है तो राम का सिधान्त यहीं है कि मातू पिता गुरू प्रभुके बानी बिन ही बिचारी करिय सुभजानी माता पिता गुरू की जो वानी हो उसे बिना बिचार के करो यहीं राम का पहिला सिधान्त और जब उस पर आप चलोगे तब राम राज या जाएगा तो जई सहीं उतारू पिया न तो जब आदमी नसा में हो जाता है तब उसको गलत काम करने का मन करता है तो गलत काम करने के लिए क्या चाहिए पैसा तो जब दारू पिया तो अब गलत काम करने का मन किया गलत काम करने के लिए पैसा चाहिए तब क्या किया चोरी जाके किया तो दारू यह कैसा नसा है गाजा यह कैसा नसा है कि जो समस्त दुर्गुणों का द्वार खोल देता है अब वेचारा चोरियों कर लिया छिनरियों कर लिया और फिर वेचारा जेलों चल गया और जर साब जेलों भेज दिये इसलिए सजनों नसा नास कर देगा फिरोगे दाने दाने पर कटोरा हाथ में होगा कोई नहीं देगा खाने को अभी सिगरेट तुमको पिलाने के लिए तमाम लफुआ सिखा देगा दारू पिलाने के लिए सिखा देगा लेकिन जब तुम उसी नसा के आदी हो जाओगे तो फिर वो नहीं देने जाएगा इसलिए अच्छी संगत करो तब तुम्हारे जीवन में रंगत आएगी यहीं सत्संग का फल है यहीं संत बताते हैं तो एक भजन आप सुना दीजी हमर माथा गरम हो गया बोलते बोलते पानी पिलाओ राम नाम से तूने बंदे क्यूं अपना मुख मोड़ा राम नाम से तूने बंदे क्यूं अपना मुख मोड़ा गोड़ा जाए रे समय का भोड़ा राम नाम से तूने बंदे जाम नाम से तूने बंदे क्यों अपना मुख मोरा दोड़ा जाए रे समय का दोड़ा जाए रे समय का दोड़ा कि वाइन साफरों कर दोड़ा बचपन वीता खेल पूद में युवा मोज में सोया देख पुढ़ा पा आया तो क्यों पकड के लाठी रोया देख पुढ़ा पा आया तो क्यों पकड के लाठी रोया अब भी सोच समझ ले नहीं तो पड़े का काल हा थोड़ा थोड़ा थाई रे समय का गोड़ा थोड़ा जाई रे समय का गोड़ा राम नाम से तूने बंदे क्यों अपना मुक मोड़ा थोड़ा जाई रे समय का गोड़ा थोड़ा जाई रे समय का गोड़ा समय का गोड़ा थोड़ा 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 क्या लाया क्या ले जाएगा क्या पाया क्या खोया क्या लाया क्या ले जाएगा क्या पाया क्या खोया वैसा ही फल मिले यहाँ पर जैसा तूने बोया काल शीश पर बैठा इसने कुई यह ना है छोड़ा दोड़ा जाए समय का भोड़ा हा दोड़ा जाए रे समय का भोड़ा राम नाम से तूने बंदे क्यों अपना मुख मोड़ा राम नाम से तूने बंदे क्यों अपना मुख मोड़ा तोड़ा जाए रे समय का भोड़ा तोड़ा जाए रे समय का भोड़ा दोड़ा जाए रे समय का भोड़ा दोड़ा जाए रे समय का भोड़ा दोड़ा जाए रे समय का भोड़ा एक भजन हम भी सुना देते हैं हमारे पुझ्य गुर्देव भगवान का ये बड़ा प्यारा भजन है स्वामी जी बच्पन में भी ये भजन सुना करते थे और अभी भी कभी कभी गुन गुनाया करते हैं या किसी से सुना करते हैं तो आप लोगों में भी ये भजन सुना होगा बड़ा पुराना भजन है तो पीछे पीछे आप लोग भी गाएंगे उसके बाद पिर दान क्या है वो हम बता करके और आज की कथा का यही परविश्राम करेंगे तो इसलिए हडबढ़ाना नहीं है बल्कि जो लोग रास्ते में हो वो भी जल्दी से आजाएं तो आप लोग भजन गाओ ओ पालन हारे निर्गुन आप्यारे ओ पालन हारे निर्गुन आप्यारे ओ पालन हारे निर्गुन आप्यारे भगवान स्रीक्रिष्ण छब्विश्तारिक को अब इस धरा धाम पर आये थे और ऐसा भाव रखना है कि फिर इस छब्विश्तारिक को भगवान प्रगती नगर में आ रहे हैं कथा के माध्यम से आपकी भावना के माध्यम से तो आप लोग आज ही से उनके लिए पुकारें या प्रभु जगत के पालन हार हो ओ पालन हारे निर्गुन आप्यारे ओ पालन हारे निर्गुन यो प्यारे तुम्हरे बीन हमरा ओ नाहीं भगवन आपके दिना इस संसार में मेरा कोई नहीं है सब हमारी इजत्ते लुपेरे हैं आप हो बस तो अमरी उलजन सुलजाओ भगवन अमरी उलजन सुलजाओ भगवन तुम्हरे बीन हमरा ओ नाहीं तुम्हरे बीन हमरा ओ नाहीं प्रभु जो हमारी उलजन हो आप सुधारो क्योंकि आपके सिवा दुनिया में उलजन देने वाले बहुत हैं आप ही हो जो इस उलजन से उबार सकते हो इसलिए तुम्हे हम का को सभाले तुम्हे हम को सभाले तुम्हे हमरे रखवाले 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 तुम्हे हमरे भगवान आप ही हमारी रच्छा कर रहे हो भगवान बोडी गार्ड है रच्छा करते हैं अपने भगत की तो इसलिए आगे ये भगत कते हैं कि तुम बिन हमरा हो नहीं तुम बिन हमरा तो नहीं चंदा में तुम ही भरी है चादनी भगवान ये चंदा में जो चादनी आप लोग देख रहे न ये भगवान की ही सी तलता है तो आप लोगों ने बच्पन में सब लोगों ने पढ़ा होगा एक पोयम था एक कविता था कि जिसने सूरज चाद बनाया जिसने चिडियों को चहताया तो इसमें है कि प्रभू आपने जो चंदा में चादनी भरी है वो आपकी ही है और सूरज में उजाला तुमी से है यह दगन है मगन यह मौसम यहां का क्लाइमेंट अभी खूब मगन है वो भी मस्त है कि भगवान आएंगे क्योंकि भाव नहीं तो प्रभू को खीचती है इसलिए गीता में भगवान ने कहा कि भाव वश्य भगवान सुख निधान करुना अयन अगर आपका भाव नहीं है तो साचात भगवान भी सामने आजाएंगे तो उनको भी चारगो गाली देके भगाते और अगर भाव है तो आप किसी को भी भगवान मान सकते हैं इसलिए कहते हैं बड़े प्रेम से मिलना यारों दुनिया में इंसान रे ना जाने किस धेश में ना रायन मिंजाए रे भगवान सुदर्सन और गदा ले करके आएंगे अथ तब तुम जाके गोड लगना अथ परनाम करना तो इसा भूल कभो मत करना भगवान जब भी अपने भक्त के पास आए हैं तो कोई न कोई दूसर रूपई बना के आए हैं तो इसलिए वो कथा कल हम आपको सुना देगे कि भगवान किस तरह से जिस भी भक्त के आहा आ गये हनुमान जी इस धर्ती के सबसे बड़े भक्त है हनुमान जी और कलजुग में अभी हनुमान जी जिंदा है लेकिन उन हनुमान जी के पास भी अगर राम जी जाते हैं तो भेश बदल के ही जाते हैं और सुग्रिव और हनुमान जी दोनों चकरा जाते हैं कि आखिर हैं कौन और हनुमान जी आके कहने लगते हैं कि की तुम तीन देव महकोव। नर नारायन कीतुम दोव। कीतुम अखिल भुवन पती लीन मनुजे अवतार निज इच्छा निर्मित तन माया गुन गोपाद। सज्जनों आज हनुमान जी को लोगों ने ओज्छा बना दिया, खास तोर से आपके पंडित पुरोहित लोग। ये मोबाइल सब लोग बढ़का चलाते होंगे, उसमें देखते होंगे कि अभी दस, बीस्थो, बाबा, इसन है, मोच, मुडा, मुडा के ये सब के परची बनाते हैं ने समझे, अब पीछे हनुमान जी के फोट, परची, अब आपकी परची बन रही है, और अरजी लग रही है, अरजी अगर हनुमान जी ने अपने भगवान के स्रीचरण में किस तरह से अरजी लगाई, उस तरह से अगर आप अरजी लगाएंगे, तब तो आपकी अरजी स्विकार हो जाएगी, और नहीं तो अगर ढोंग धतूरा, नारियल चुनरी बान करके अरजी लगाईएग ये क्यावन ये कईस जा करके, तो भगवान भी कहियो अरजी नहीं लगने वाली है, आप सोचिए कि जब राम जी पर भी पत्ती आई थी, तो राम जी अरजी लगाने गए थे, जब कब भी पत्ती आई, जब लचिमन जी को सक्ती बान लगा, तब राम जी ने क्या कहा, कि ह हनुमान जी जाओ जड़ी बूटी लेके और बैद्य को बुला के लेके आओ इसका इलाज कराओ और आज सब लोग कहेंगे कि नहीं अरजी लगाईए और हम तब आपका परची बनाएंगे और कईठो हैं और वहाँ लोग जाके भीड मचा मचा के अपनी परची बना रहा है तो परची में निकल क्या रहा है तो तोरा ठेगुना में दरद है तो तोरा बेटवा कहल नहीं मानता है तो तोरा पास धौन नहीं ठिकता है अरे भाई ये तो समाज की मूलभूत समस्या है अगर आज मैं कहूं कि आपका बेटा कहल नहीं मानता है तो भला बताईए केकर केकर बेटा अमें कहल मानता है तू कहेगी पूलट धीरे चला दौर हर दे कर दे तो तो तू सोचेगी के रे बाबा तो अंतर यामी है जान गए के रे इतो पर्ची में इन्होंने पहले से लिख दिया आप एक सरे मसीन के पास जाते हैं और एक सरे मसीन ये बता देती है कि आपका हड़ी तुटा हुआ आप नहीं देख रहे हैं एक सरे मसीन ने बता दिया तो क्या वो भगवान हो गई आप तमाम मसीने निकल गई है ये brain का नस का जो सब करती है CT scan आप नहीं देख रहे हैं लेकिन पतली से पतली नस को बता देती है कि ये block है तो CT स्कैन को भी आप भगवान मानो लो कुछ देर के लिए उकरो अगर बतिज लगो जलाने तो ये हमारी आपकी भूल है अगर कोई ब्यक्ति बिना बताये हुए भी आपकी समस्या को बता दे रहा है तो क्या वो भगवान हो गया? क्या आप वहाँ भीड लगा के चले जाएंगे तो क्या आपको भगवान को दे देगा हुए नहीं इन सब पाखंड से बचना है और अगर भगवान को प्राप्त करना है तो गीता और स्री राम चरित मानस की बिधी को अपनाना होगा इसी बिधी को अपनाने से तमाम महापुर्शों ने भगवान को पाया और गुरु सिष्य परंपरा में जाना होगा क्योंकि गुरु में ही वह पावर है वह सत्ता है जो आपके सामने भगवान को लाके खड़ा कर देगा इसलिए गुरु गोबिंद को दोव खड़े काके लाग उपाए बली हारी गुरु आपनो गोबिंद दियो बताए तो इसलिए सजनो अब गुरु का इतना महत्व है तो संसार में सब गुरु बनके बैठ गए बोले चार लाइन बोलने सिख गए चार बात सिख गए और हो गए गुरु का मतलब होता है गुमाने अंधकार और रूमाने होता है प्रकास इसलिए इतनी बात को मैं इसलिए आप लोगों को बताया कि समाज में अभी यह रूड़ी है हनुमान जी गए और सुखेन बैद्य को लाए सुखेन बैद्य ने जा करके दवाई बताया हनुमान जी जाके दवाई ले आए और उसके बाद लचिमन जी को सुखेन बैद्य ने लगाया लचिमन जी जिन्दा हो गए आईसे तमाम उदाहरन हैं हमारे सास्त्रों में जहां भगवान में भी अपने भक्तों को मेडिसीन की सलाह दी और बैय्द की सरण में जाने का सलाह दिया कोई परेशानी आ रही है उसको सुलजाने का सलाह दिया चाहते राम जी तो ऐसे कर देते हैं और लश्मन जी जिन्दा हो जाते इतना पावर फूल थे तीनों लोग के मालिक थे लेकिन भगवान राम जानते थे कि अगर मैं आज आडंबर कर दूंगा तो मेरी नकल पूरी दुनिया करने लगेगी जब नहीं किये तब इतना नकल हो रहा है अगर वो कर देते तो कितना नकल करने लगता सब तो इसलिए अगर हनुमान जी कह देते न राम जी से के हे राम जी कहला हमरा परसान करतार ये तना जड़ी भूटी खोजेला हमरा नाम परी 11 गो सुमारी के बलव नारीयल चुनरी मंगल के बांदी जी अपने खड़ा हो जाएंगे उठके हनुमान जी बोल देते राम जी को तो ओ हनुमान जी को ही लोग ओजहा बना लिए भूत भगाने का देवता बना लिए भूत पिसाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे तो भूत माने क्या होता है संस्कृत डिस्कनरी में आप पढ़िए गूगल पर सर्च करिए भूत माने होता है जीवित प्राणी इसलिए भगवान सिव का एक नाम था भूत नाथ तो कहते हैं कि हमरी उल्जन सुलजाओ भगवन तुम्हरे बिन हमरा कोई नहीं इसलिए नुरूढी से बचना है और आगे कहते हैं जो सुनो तो कहें प्रभूजी हमरी है यहीं बिनती जो सुनो तो कहें प्रभूजी हमरी है यहीं बिनती दुखी जन को धिरज दो हारे नहीं ओ कभी दुख से तुम निर्बल को रच्छा दो रह पाए निर्बल सुख से भक्ती दो सक्ती दो जन के हो स्वामी जग के हो स्वामी कितनी तो अरज सुनो ये पथमे अधियारे कितनी तो अरज सुनो अधियारे ओ पालन हारे निर्बल ये तुम्हरे बिन हम राकोनो नाही कितनी तो अधियारे निर्बल ये तुम्हरे बिन हम राकोनो नाही अमरी उल्जन सुलजाओ भगवन तुम्रे बिल अमरा कोई मारी ओ पालन हारे निर्गुनो न्यारे तुम्रे बिल अमरा कोई मारी तो इसलिए भगवन ही हम सब के हैं और आप सब लोग भगवन हैं भगवन ही एक दूसरे के सहारा हैं इस संसार में भगवन ही रूप बदल बदल के आये हैं कहीं चेला बन जाते हैं कहीं गुरू बन जाते हैं कहीं बिटवा बन जाते हैं ये केवल खोली अलग अलग है और इसलिए मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है सब के अंदर भगवन है ऐसा महसूस करना चाहिए जब खाटू से आम बरबरीक के अहां पांडव लोग पहुंचे क्योंकि पाचो भाई कह रहे थे कि हमने परदर्शन किया अच्छा हमने किया तो भगवान कृष्ण ने कहा चलो खाटू से आम बताएंगे बरबरीक कि कौन अच्छा परदर्शन करता है तो भगवान लेके गए तो इस्टिर कर रहे हैं कि बर्बरीक ये बताओ मेरी धर्म नीती अच्छा रही न महाभारत में तब न हम युद्ध जीते तो अर्जुन कह रहा है नहीं नहीं बर्बरीक मैंने बान बढ़ियां चलाया था तुम तो देख रहे थे पहाड पर से बर्बरीक सुन रहते और मुश्कुरा रहे थे तब तक भीम बोले ने मेरी गदा काम आई नकुल सहदेव ने बोला में मेरा भी युद्ध में अच्छा योगदान रहा तो भगवान श्री कृष्ण मुस्कुराए और बोले बरबरीक बताओ पंचैती करो इस लोग का तो बरबरीक ने कहा देखो भईया युदिष्टिर अर्जुन आप लोग तो कुछ नहीं कर रहे थे मरने वाले भी भगवान थे मारने वाले भी भगवान थे सब ये सुदर्सन चक्र कर रहा था तो इसलिए जब यह दृष्टि आ जाएगी तो सब में ये समझ में आ जाएगा की भगवान कर रहे है इसलिए दान इस संसार में सबसे बड़या दानी खाटू स्याम को कहा गया उन्होंने सीस दान दे दिया सीस के दानी और जहां ये रहते हैं वहां से नजदीके में है राजस्थान में हम गए थे खाटू गाउं का नाम है और स्याम तो भगवान कृष्ण ने अपना नाम ही दे दिया था बहुत से लोग गए होंगे बहुत से लोग भजन भी सुनते हैं तो सबसे बड़ा दानी सीस का दानी तो सीस दान करने का मतलब क्या होता है कोई भी व्यक्ति अगर अपना सीस काट दे तो क्या वो जिन्दा रहेगा वो तो मर जाएगा क्योंकि ये ब्रेन जो खुराक लेता है वो किड्नी से लेता है और हिर्दय पंपिंग करता है तब यहां से इस ब्रेन को मिलता है खुराक, मेडिसीन कहता है तो सीस दान का मतलब होता है एक जगह हमारे महापुरुसों ने कहा है कि यह तो घर है प्रेम का खाला का घर नाएं सीस उतारे भुई धरे सो घर आवे माएं ये घर जो है ये प्रेम का घर है आस्रम मंदिर या आपका घर भी प्रेम का घर होता है इसमें सीस उतार दो, सीस माने अभिमान का परित्याग कर दो भगवान कृष्ण ने उनके अहंकार को नश्ट कर दिया था जो उनके अंदर अहंकार था कि मैं एक नहीं बान में पूड़े महाभारत को नश्ट कर सकता हूं जीत सकता हूं और मदद उसकी करूँगा जो कमजोर होगा तो भगवान ने कहा कि अरे ही कैसे होगा मेरी सरंद में तो अरजुन है तो भगवान कहें अच्छाई पत्ता जो देख रहे हो ना पाकर का पेड़ आप लोग देखें होंगे हवन के काम में वो लकड़ी आती है तो पाकर के पेड़ के नीचे जाईएगा मेरे आस्रम में है बक्तियार पुरानी सराय जहां में रहता हूं तो देखिएगा कि नीचे से सारा पत्ता उसका लगता है कि छेदा हुआ है अब उपर से उसी पत्ता को देखिएगा तर लगेगा कि इदम पैक है लेकिन जब उस पत्ता को नीचे से देखिए तो लगता है कि सब में छेद है तो भगवान ने दो पत्ते अपने चरण के नीचे रख लिए लेकिन बर्वरीक ने सब पत्तों में छेद कर दिया और उस पत्ता में भी छेद हो गया जो चरण के नीचे थे तब भगवान में सोचा और जुन भी मेरे चरण के नीचे है सरन में है इत्व ससुरा ओकरो मार देगा तो ऐसा करो कि इसका सीज काड़ दो, अंकार इसका नस्ट कर दो, फिर बरबरीग जब अंकार नस्ट हो गया, तब बरबरीग भगवान के भगत हो गये, और उने कहा प्रभू एक इच्छा है महाभारत पूरी देखने का मन है, तो ये आध्यात्मिक चीज है, महाभारत का मतलब लड़ाई नहीं होता है, महाभारत का मतलब होता है कि महा माने होता है महान, भा माने होता है ग्यान, और रत माने होता है जो इसमें लगा हुआ है, जो ग्यान में लगा हुआ है, उसके अंदर ही युद्ध चालू होता है, मह भारत तो जब अंदर से युद्ध का सुत्रपात हो जाएगा तो वहीं व्यक्ति धीरे धीरे इस युद्ध में कौरों का नास कर देगा पांड़ों की बिजय हो जाएगी तो खाटू श्याम का भगवान ये तो ये अहंकार हम लोगों के पास सब के पास सीस है आईठन है हम सादुजी से कम ज्यानी हैं सादुजी से थोड़ा सा ज्यादा हम जानते हैं बाबा थोड़ा यहां गलत बोले अरे हमरे पास कमी कौन है कि हम भागवत में जाके बैठें इहाई सीस है अईसी को काटना है जब तक यह सीसवा नहीं काटोगे न तब तक इस सीस को जब तक नहीं काटोगे तब तक इसको जुकने ही नहीं देगा हा बाबा बोलिये का बात है कोई कमी होगा तो बोलियेगा यह जुकने ही नहीं देगा लेकिन जब इस पर ज्यान का प्रभाव हो जाएगा कृष्ण का प्रभाव हो जाएगा तो यह सीस जुक जाएगा बोलेगा प्रभु तेरा तुझको अरपन क्या लागत है मोर यह नारा यहीं हुआ सीस उतारे भुई धरे सीस को अहंकार को उतार के फेक दो न जाने कितने आए अइठते अइठते कब पारलाइसिस मार दिया कब चले गए पता ही नहीं चला तो इसलिए सीस उतारे भुई धरे सोघर आवे माई तो जब सीस का दानी बन जाओगे अहंकार का परत्याक कर दोगे तब आप वास्त्रिक दानी बनोगे और यहीं वास्त्रिक दान है मन का दान, मन का समर्पन एक पार भगवान श्रीकृष्ण और बड़ा रोचक तत्या दो मिनट का है बता देते हैं भगवान श्रीकृष्ण और अरजुन बैठे हुए थे भगवान श्रीकृष्ण कई बार अपने वारता क्रम में कर्ण का नाम ले रहे थे खाटू स्याम भी एक दानी थे और हमारे इतिहास में एक कर्ण भी दानी था और एक राजा वली भी दानी थे लेकिन कर्ण को सबसे बड़ा दानी कहा गया खाटू स्याम से भी बड़ा दानी कर्ण था सज्जनों आज कल कोई अपने बेटवा का आज तक कर्ण नाम रखा बताईए तो कर्ण नाम रख भर दीजिए वो सब लुटा देगा सब दान कर देगा तो खाटू स्याम से भी बड़ा दानी कर्ण था अब अंतर हम बताएंगे तीनों दानी का कि तीनों दानी में खाटू स्याम से भी बड़ा दानी कर्ण कैसे हुआ या राजा बली से भी बड़ा दानी कर्ण कैसे हुआ तो कर्ण का बार बार भगवान कृष्ण नाम लेते थे तो अर्जुन को गुस्सा आता था कहे अर्जुन बोले प्रभू चाय नस्ता हमरे पास हो रहा है जब आते हो तो चाय लाओ नस्ता लाओ अब बड़ाई दुस्मन की अब कोई के घरे जाओ आप चाय पीओ उसका अब बुराई करो के बड़ाई करो दुस्मन की तो मार के पहिया देगा के बाग यहां से बड़ाई दुस्मन की कर रहा है तो अर्जुन के प्रभू खा रहे हो मेरा अगुनगान कर्ण का क्योंकि थे सब भाई लेकिन अर्जुन को पता नहीं था कि यह कर्ण मेरा बड़ा भाई है कुंती ने आगे आपको कथा ब्यास जी सुनाएंगे अब हम ही ही बेचारे क्या सुनाएंगे कि सोचने महराजे कुल सुना दे रहे हैं तो क्या नाम है अर्जुन भिगड़ गया तो भगवान के अच्छा ठीक है देखो परिछा ले लेते हैं तुम देख लेना कि कर्ण दानी है कि युधिस्टिर दानी है तो बोले आपने मेरे भाईया से माना कब मांगिये जो मांगिया गया हो देंगे कर्ण का दानी है दानी है खाली रट ले रहते हैं कर्ण इतना बड़ा दानी था कि जब इंद्र अर्जुन के पितासरी थे और गय कमच कुंडल मांग के लेकर चले आए दे दिया चीर के दे दिया चक्कु से निकाल के पाइन दूजा तो भगवान कहा ठीक है बारिस का समय आने दो बारिस का समय आ गया पहले बारिस होती थी तो चार-चार महीना लगातार होती थी लोग लकड़ी वगएरा सब घर में पहले रख लेते थे आज के तरह गैस वगएरा नहीं था पहले जीवन बड़ा कठिम था ध धिरे धिरे विज्ञान उन्नती करते गया जीवन सरल होते गया तो बारिस के समय में पंडी जी बन गए भगवान कृष्ण चेला बना लिये अर्जुन को और दोनों पंडी चेला चल दिये चल गए पहले युदिश्टिर के पास वहां गए तो भगवान कृष्ण ने कहा देखो भईया हम तो यग्य कर रहे हैं और सौमन चंदन की लकड़ी की जरूरत है आप दो युदिश्टिर ने कहा ठीक है ब्राम्भर दे होता है आप बैठे हैं हम सौमन चंदन दे देते हैं और बारिस जमा जम हो रही थी लग रहा था कि उत्तरा खंड में जैसे बादल भटा है वो इसे बारिस हो रही थी पूड़ा घोड़ा दवरा दिये कोई बढ़ई के पास हस्तिनापुर में लकड़ी नहीं मिला इंद्र प्रस्त दवरा दिये वहां नहीं मिला तब आकर के बोले प्रभू है ब्राम्हन देवता संत देवता यग एक महीना आगे टाल दो जैसे ही बारिस खतम होगी आपको दो सोमन्चंदन की लकड़ी दे देंगे भगवार ने कहा देखो साधू का एक मरा दस खड़ा एक हटा दस खड़ा है तैयार है कि भाई हम बावा करेंगे तो इसलिए अब तुम्रे पास नहीं है तो कोई बात नहीं जाओ हम दूसरे दरबाजे मांग लेंगे मांगना ही है तो लाज कौन किस बात का तुम नहीं देगा दूसरे दरबाजे जाके मांग लेंगे चले गए कर्ण के पास कर्ण बैठा हुआ था जैसे ही देखा कि कोई ब्रामध आ रहे हैं संत वेस में जा के दंडवत प्रणाम किया बोला आईए भगवन बोले देखिए मैं यग्य करा रहा हूं कर्ण का देखिए बाद विचार बाद में होगा पहिले कुछ बैठिये चाय नस्ता हो जाए उसके बाद बाद विचार होगा भगवान को खिलाया उसके बाद कहा हाँ अब बोलिए अब तो दुवारिये में से फलेटे में से गो हेतना छेदा वाला लगई ले रहे देख ले कवन भाई पापा नहीं है घर में अब काइमरे में से देख ले अब तो छेदों में ताके की ज़रूरत नहीं है लेकिन मतलब आदमी ब्योहार से हटता जा रहा है और अगर कहीं दीन भर में दस कप चाय बनाना पड़े तो तलाग निश्चित है कहेगा कि तुरह दोस्त यार इतना आते रहता है कि हम तुरह चाय बना लेला हमर बाभू 20 लाग दिल के अतिलग हम जाहियो कोट में अपलाई करने पुरानी सब्यता लोग भूलते जा रहा है तो भगवाने का देख हम जगरा रहे हैं सौवमन लकडी की ज़रुएत है करने का भगवन अभी बारी सो रही है लेकिन आप घबडाव मत सौवमन नहीं दो सौवमन लकडी की बेवस्था करता हूँ गया तीर धनुस ले आया राजा महराजा का दरवाजा चवकड तो बड़ा मोटा मोटा होता है आप लोग जब सेखुआ का लगाते हैं जिनके पास पैसा आठता है ने ते भाईल मुनियमेक लगा लेते हैं तो हुमारा एक के बान कुल्ह वही चंदन के लकडी के चवकड बन वही ले था सब तूट गया अवो दूई सोवमन हो गया बोले भगवान उठा के ले जाओ जितना मन करे उतना ले जाओ और जरूरत है रेक दो दरवाजा और है और तोड़ देता हूँ तुलसी पच्छिन के पिये घटे न सरिता नीर दान दिये धन ना घटे जो सहाय रगुबीर अगर भगवान दिये हैं तो अगर कहीं सुभ काम होता रहे कहीं ससंग हो भंडारा हो उसमें बढ़ चड़ के हिस्सा लो क्योंकि बैंक वाला या तो बिटवा बिटिया खाई है या तो बैंक मैनेजरे खाई जाई अभी सत्य घटना मैं बता रहा हूँ अयोध्या के एक भक्त है मिस्रा जी उनके सरसुर साहब दुबई में रहते थे करोना काल में तो दुबई में रहते थे तो लगता है कई डालर रुपिया इंडिया में भेजे थे तो दुबई से पटना में सायद ट्रांसपर होता है पईसा वो इंडियन बनता है पटना में कोई बैंक है तो वहाँ से जारखंड के थे तो जारखंड में नहीं है वो चीज पटना में है अब जतना पैसा वो भेज ले थे नोमनी कोई के नहीं बने ले थे अब वो पैसा बैंक मेनेजर सोच रहा है कि हम देबई न करें और नहीं इसको खा जाएं तीन साल चार साल के बाद वो पर रहे हैं, लेकिन नहीं जीत पा रहे हैं, अब साथ भगवान की क्रिपा हो तो हो जाए मेरे पास आयतेब प्यार कुछ। अब सोचिए बहुत चुटा के रखा था लेकिन उबैंके में रह रहा है इसलिए धन की सोभा क्या है सतकर्म में लग जाए हाथ की सोभा क्या है परमार्थ में लग जाए पैर की सोभा क्या है इससे किसी का भाला हो जाए इससे चल करके मंदिर पहुंचाओ सत्संग अस्थल पहुँच जाओ, ये पहर का उसमें लाभ हो जाएगा, तो भगवान कृष्ण अपना ले गए, थोड़ा बहुत अपना यग्य किये, अब इधर पानी चड़ने लगाई थी ठीर को, बोले हूँ दे दिया हमर दुस्मनमा, हमको कहे नहीं याद आया, हमरे पास तो दो दो सो चार सो मन का एक एक दरवाजा था, हमको क्यों नहीं याद आया, भगवान कृष्ण आये, और बोले भईया घबडाओ मत, जिसके दिल में दान बसता है न, उसे कहने की जरूरत नहीं पड़ती है, वो देख लेता है की जरूरत कहां है, अब कहेंगे जब भागवत खतम हो जाएगी, तब जो नहीं देने वाले रहेंगे, वो कहेंगे जाली जी, अंजनी जी, विश्णु जी, आप आये कहीं या तरी खमरा बताये कहीं नहीं जी, आप बताते नहीं आ करके तो हमों कुछ मदद करते, अरे पांच दिन से हवा हवाई घूम रहा है, पते नहीं है, और जिनके दिल में दान बसता है, वो ढूढ़ करके, ए भाई मेरे परसाद बनवा देना, मेरे तरब से लंगड चलवा देना, तो अगर भगवान ने दिया है, तो ये खाएगा कौन, आपी का समाज, इसलिए उसमें सुभ कर्म में लगाना चाहिए, तो इसलिए कर्ण, ज उतर करके, बोले दान करो, बोले प्रभू अब तो मर रहा हूँ, जो सब है आपका जाईए, आपको असियत लिख दिया, बोले पक पागल कहीं का, दान दे वो भी अपने हाद से दे, तब उसको याद आया कि ये गो सोने का दात लगवाए थे, तूट गया था थे, का प्र देखिए, मर्दे समय तो एक इंची भी आपको चलना दुरुवाद, पहार चड़ने के बराबर है, वो उठाया, तोड़ा, और वही पर पान से मारा समर से भुलनियर गंगाजी प्रगत हो गई, और धो के बुला प्रभू लीजिए, भगवान ने कहा जाओ, तुम्हारे स बड़ा दानी कोई नहीं होगा, वो भी कृष्ण की का भक्त, बाली भी भगवान बिश्मु कृष्णे अतार का भक्त, सीस दानी, खाटू स्याम भी भगवान कृष्ण के ही भक्त, लेकिन वहीं भगवान स्री कृष्ण सर्वस्रेष्ट दानी की संग्या प्रदान करते है कर्ण को और कर्ण से काते हैं तू कुछ मांगग बोले प्रभू ये कर्ण वो भी माँगे ये असंभव अभी तक तो आप मांग रहे थे हमसे अब करें तू मांग। बोले नहीं अच्छा मांगो मत कुछ इच्छा जाहिर कर दो भग मैं तुम पर रिणी हो गया तब कहा कि अगर इच्छा बोलते हैं तो मेरा इच्छा वहीं है कि जहां किसी की भी लास न जली हो वहां कर्ण की लास जलनी चाहिए तब भगवान ने धर्ती माता से पूछा बताओ कोई दुनिया में ऐसा जगह है जहां किसी की लास न जली हो तो धर्ती माता ने कहा कहीं नहीं आप जहां बैठे होंगे यहां बैठे हैं न हो सकता है सो दो सो परस पर यहां भी मुरद घटी रहा हो न जाने कितने जल चुके हो तो भगवान ने अपने हाथ पर कर्ण की चिता बनवाई और उस हाथ पर जला दान के बल पर बली को भी भगवान ने कहा मांगो तो बली ने मांग लिया था सीस के दानी खाटू से आमने भी मांग लिया कि मैं महाभारत देखना चाहता हूं बली ने कहा प्रभू मैं जिस दर्वाजे से निकलू आपका दर्शन हो जाए लेकिन कर्ण ने कहा कि मैं मांग नहीं सकता इसलिए कर्ण महान हो गया दानियों में स्रेष्ट हो गया तो अगर आप दान करते हो तो बदले में फल की इच्छा मत रखना पांसो आप लिफाफा लेके किसी के आँ जाके बेटी बहु के सादी में देते हैं रिसेप्सन में देते हैं तो आपको आसा रहता है कि ये हमको भी आएगा देगा लेकिन दान जब आप करते हैं एक मुठी चावल चाहे जो भी छमता के हिसाब से तो उसमें आसा नहीं रहता है कि हमराई बाबा जी दे थी नहीं थी तो जहां पर आसा नहीं होता है उसी का नाम दान है तो इसलिए आप ये दान की प्रतम सीड़ी है संसार में एक मुठी भी अगर आप किसी को देते हैं तो एक मुठ्थी आपने संसार का त्याग कर दिया और धीरे-धीरे यहीं दान आपको मन का दानी बना देता है कर्ण जैसा बना देता है इसलिए उनका परम्प्रिय शिस्य अर्जुन नहीं जला हाथ पर लेकिन कर्ण भगवान के हाथ पर जला इसलिए सजनों दान में यह सक तो ये हमारे कहने का तात्पर है कि आप भू भजन चिन्तन ध्यान पूजन करते रहें सतकर्म में क्योंकि धन तीन प्रकार का होता है दान भोग नत नास जैसे ब्लड आपके सरीर में तयार हो रहा है अगर जादा तयार हो रहा है 18-20 यूनिट हो जा रहा है तो उसको दान कर दीजिए एक आगदू यूनिट नहीं तो एक दिन तो पेशापन के बाहरे आ जाएगा तो दान भोग नत नास तो इसलिए सर्जनों भगवान के दयासे अब कल फिर सपसंग होगा आठ बच के बावन मिनट हो गया अब भगवान की आरती होगी आप सब लोग अपनी चरण पादुका आतरग्रग माई लोग पहिन के इबे नहीं किया है बढिया है ध्यान यहीं सपसंगई में है और सुगदेव महराज जुन जुना बजा रहे हैं तो चलते फिरते खूब नाम जबते रहना है प्रेम से रहना है गुतिया नईया सास पतोव देवर जिठरानी खूब मेल मिलाब से रहोगी तब जाके भगवान मिलेंगे अलड़ते जगरते रहोगी ति हमर ससंगवा सुने से कोई लाब नहीं है एक को जानलो भगवान मिलवे नहीं करेंगे तो इसलिए जहां प्रेम है वहीं भगवान है और जहां प्रेम नहीं है वहां भगवान नहीं है बलो गुर्देव भगवान की जय फिर कल कोई अलग भ प्रश्न होगा उसका उत्तर आप ले सकते हैं उसके लिए 10 मिनट समय हमने आप लोगों को दिया है लास्ट में तो पहले ही आप प्रश्न लिख के लाइए इनको जमा कर दीजिए नाम उसमें आप अपना लिख दीजिए और उसका फिर हम आपको लास्ट में उत्तर दे और आप सब लोग खड़े हो जाएं और भगवान की मंगल में